साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Tech Study पे। साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं बिहार B.Ed entrance exam 2024 के सिलेबस के बारे में और साथ ही साथ बात करने वाले हैं कि इसका Passing marks कितना होगा। अगर आप पहली बार बिहार B.Ed entrance exam देने वाले हैं तो सबसे पहले आपको सिलेबस को समझना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है और साथ ही साथ Passing marks को भी समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप कितने नंबर लेके आते हैं तो फिर आप इस परीक्षा में पास माने जाएंगे और आपका एडमिशन जो है सही तरीके से हो जाएगा। आप सभी को पता है कि बिहार B.Ed entrance exam के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 3 मई से शुरू होने वाली है। वहीं परीक्षा की बात करें तो 25 जून को परीक्षा होने वाली है। साथियों, इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, हर एक जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। साथियों, सबसे पहले हम बात करेंगे सिलेबस के, यानी बिहार B.Ed entrance exam 2024 है, इसके सिलेबस को लेकर बात करेंगे। तो साथियों बता दें कि बिहार B.Ed entrance exam 2024 की जिम्मेवारी जो है ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी को दिया गया है और एक बार फिर से ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी ने छात्रों के साथ धोखा किया है। अब आप कहेंगे कि सर छात्रों के साथ क्या धोखा किया इन्होंने, तो छात्रों के साथ सिलेबस के नाम पे इन्होंने धोखा दिया है और इस सभी आप सभी को आवाज़ जो है पहले से उठानी पड़ेगी, नहीं तो फिर इसका परिणाम यह होगा कि आपको ही कहीं ना कहीं इसका नुकसान होगा। क्या नुकसान होगा इसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम सिलेबस को समझने का प्रयास करते हैं। जो आपकी परीक्षाएँ होंगी वो आपकी परीक्षा 120 नंबर का होता है, 2 घंटे की परीक्षाएँ होती है और 120 नंबर में जो आपका सिलेबस होता है उस सिलेबस को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जनरल इंग्लिश यानी कि इंग्लिश जो होता है वह 15 नंबर का आपका पूछा जाता है जो बीएड प्रोग्राम के लिए है। अब ध्यान रखिएगा कि कुछ ऐसे स्टूडेंट स्टूडेंट होंगे जो संस्कृत से करना चाहते हैं, जो शिक्षा शास्त्री प्रोग्राम करना चाहते हैं, तो उनके लिए अलग से 15 नंबर का संस्कृत होता है। केवल शिक्षा शास्त्री से जो बीएड करना चाहते हैं केवल वही संस्कृत जो यहाँ पे लेते हैं, उनसे ही प्रश्न पूछा जाएगा शिक्षा शास्त्री वाले से। बाकी सबका सिलेबस सेम होता है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, चाहे आपका रेगुलर प्रोग्राम हो 2 साल का या आपका शिक्षा शास्त्री का। सिर्फ डिफरेंस यह है कि शिक्षा शास्त्री में एक संस्कृत ऐड हो जाता है, 15 नंबर आपको एक्स्ट्रा संस्कृत पढ़ना पड़ता है, हिंदी आपको नहीं पढ़ना पड़ता है। बाकी सारे सिलेबस आपका शिक्षा शास्त्री का सेम होता है। अब बात करते हैं यहाँ पे 15 नंबर का इंग्लिश पूछा जाएगा और शिक्षा शास्त्री वाले से 15 नंबर का संस्कृत पूछा जाएगा। वहीं हिंदी की बात करें तो 15 नंबर का आपका हिंदी पूछा जाएगा। क्या होगा, 15 नंबर का आपका हिंदी पूछा जाएगा। लॉजिकल एंड एनालिटिक रीजनिंग की बात करें, जो रीजनिंग है, रीजनिंग में 25 क्वेश्चन आपका रीजनिंग का पूछा जाएगा, यानी कि 25 नंबर का आपका क्वेश्चन होगा रीजनिंग का। जनरल अवेयरनेस की बात करें यानी कि जिसमें G K G S current affair सभी आ जाएंगे, 40 नंबर का होगा। वहीं टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट की बात करें यानी कि टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करें तो 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा। टोटल बात करें तो 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपका 120 नंबर का होगा। इसमें कोई भी आपका निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, आप इसको देख सकते हैं। हर एक प्रश्न के लिए आपके 4 ऑप्शन यहाँ पे दिए गए होंगे।
अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि सर तो एल ने धोखा क्या किया है? धोखा यही किया है कि सिलेबस जो यहाँ पे आपका दिया गया है 120 नंबर का, वो तो उसने बता दिया है कि भाई कहाँ पे कितना है, कौन से सब्जेक्ट से कितना प्रश्न पूछा जाएगा और कितना नंबर का होगा। लेकिन एक कहीं इन्होंने सिलेबस में मतलब चर्चा नहीं किया है या कि पढ़ना क्या है। स्टूडेंट पढ़े तो क्या पढ़े, सबसे बड़ी बात है ना कि किसी भी एग्जाम को आप देखिएगा, कोई भी एग्जाम होता है उसका एक सिलेबस प्रॉपर तरीके से तैयार होता है। अब बिहार डीएलएड का भी देखेंगे तो बिहार बोर्ड ने उसका भी एक सिलेबस जारी किया था कि आपको कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। इसमें कहीं कोई टॉपिक की चर्चा नहीं है, आप पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे। हिंदी की बात करें तो पूरा हिंदी में कहीं से पूछा जा सकता है। उन्होंने बाद में कहा है, कहे वे बाद में भी तर्क देंगे कि हिंदी हमने लिखा था तो हिंदी में कितना, हिंदी में बहुत सारा हिंदी है, पूरा ग्रामर भरा पड़ा है, इससे कहाँ से पूछा जाएगा, कोई मतलब इसमें नहीं है। रीजनिंग में बहुत सारे टॉपिक है, क्या रीजनिंग में तीस पैंतीस टॉपिक हो जाएंगे, उसमें से कौन पढ़ना है कौन अनिवार्य है ये तो कम से कम डिसाइड करना चाहिए था कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जनरल अवेयरनेस की बात करते हैं, मान लीजिए हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटिकल साइंस है, अब हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, मॉडर्न से पूछेंगे, एनसीएट से पूछेंगे, मेडिवल से पूछेंगे, कहाँ से क्वेश्चन आएगा कोई ठीक नहीं है। वर्ल्ड से पूछेगा, इंडिया से पूछेगा, कुछ तो डिसाइड होना चाहिए कि कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है नहीं पढ़ना है। टीचिंग लर्निंग की बात करते हैं, कोई टॉपिक यहाँ पे मेंशन नहीं है। तो आप बताइए ऐसी स्थिति में फिर बच्चे पढ़ें तो क्या पढ़ेंगे, अब बताइए। और क्वेश्चन का लेवल भी आप देखेंगे तो अलग अलग होगा। तो आप खुद डिसाइड कीजिए कि क्या कहीं पे आपका सिलेबस दिया हुआ है। Passing marks की हम बात करेंगे, लेकिन कहीं पे आपका सिलेबस मेंशन है जो आप सिलेबस देख के आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। अगर सिलेबस नहीं दिया हुआ है तो इसके लिए आपको अभी से ही आवाज़ उठानी पड़ेगी। एल एन ने पिछली बार भी बहुत सारी गलतियाँ किया है, हम लोगों ने उसके खिलाफ आवाज़ भी उठाया था। और ध्यान भी रखना है, आप लोग को अभी से ही लगना होगा। यहाँ पे आपका टेक्निकल नंबर भी होगा, आप, आप लोग चाहें तो यहाँ पे मेल पे बार बार मेल कीजिए कि सिलेबस प्रोवाइड करवाइए, सिलेबस नहीं दिया गया है जो कि बिल्कुल गलत है। इंक्वायरी नंबर भी आपका, इस पर भी इंक्वायरी कीजिए, इस पर भी बताइए। अधिक से अधिक स्टूडेंट का जब वहाँ पे मैसेज जाएगा, कॉल जाएगा टेक्निकल टीम को, तब जाहिर सी बात है कि कहीं नेक्स्ट स्टेप ले और सिलेबस को डाले। तो इसलिए आप सभी को बस आना होगा एक साथ। आपको नंबर भी दिया हुआ है स्क्रीन पे, ठीक है, या इंक्वायरी नंबर, हालांकि इंक्वायरी नंबर है वो भी बोलेंगे कि ये टेक्निकल टीम का है, आपको काउंसलिंग से संबंधित कोई दिक्कत होगा तो इस पर बताइए। तो आप उनसे कीजिए कि मान लीजिए कि नोटिफिकेशन के अंदर कुछ गलतियां हैं तो उसके लिए हम क्या करें, आप बताइए, कुछ हेल्प डेस्क नंबर बताइए, या यहाँ पे है बार बार आप मेल कीजिए, आप लोग मेल कीजिए सिलेबस को लेकर, नहीं तो फिर आप ऐसे उलझते रहिएगा क्या पढ़िएगा, आप पढ़ेंगे कुछ और, एग्जाम में कुछ क्वेश्चन और दे देगा। बात को समझने का प्रयास कीजिए। तो कोई एक टॉपिक ही नहीं है आपके पास, कोई सिलेबस नहीं है, तो आप किस वे में पढ़ेंगे, और ये कहीं ना कहीं गलत है और सभी छात्रों के साथ गलत हो भी रहा है, इस बात का भी ध्यान आपको रखना है। अब बात करते हैं हम Passing marks की, देखिए Passing marks यहाँ पे मैटर नहीं करता है, लेकिन फिर भी आपको Passing marks बताते हैं। देखिए जो रिजर्व कैटेगरी के छात्र होते हैं, जो अनरिजर्व यानी कि जो जनरल कैंडिडेट होते हैं, उनको 35% नंबर लाना होता है, यानी कि 120 में 42 नंबर उनको लाना होता है। 42 नंबर लाने के बाद वे पास माने जाएंगे, उनका एडमिशन नहीं होगा, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। हम आगे बताएंगे कैसे क्या करना है। जो बीसी कैटेगरी के आते हैं, जो एस सी एस टी आते हैं, ई बी सी आते हैं, डब्ल्यू बी सी आते हैं, ई डब्ल्यू एस आते हैं, इन सभी को 30% नंबर लाना होगा, यानी कि 36 अंक लाना होगा, 36 नंबर लाना होगा। वहीं बात करें तो इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो मिनिमम आपको अगर जनरल कैटेगरी के नहीं है तो 36 नंबर आपको लाना है 120 में, और जनरल कैटेगरी के हैं तो आपको 42 नंबर लाना है 120 में, ध्यान रखिएगा। लेकिन 36 नंबर और 42 नंबर लाने से आपका एडमिशन नहीं हो जाता है। आप देखे होंगे अभी डी एल में 6 लाख फॉर्म गिरा था, मान लीजिए इसमें भी अगर 2 लाख फॉर्म गिरता है, एक एग्जाम्पल के थ्रू बताते हैं, 2 लाख फॉर्म गिरता है, सीट कितना है, छत्तीस हज़ार समथिंग सीट है, मान लीजिए छत्तीस हज़ार सीट है, 2 लाख फॉर्म गिरेगा, मान लीजिए 2 लाख में से 1.5 लाख बच्चा पास हो गया, सबका नंबर है 36 से ऊपर लाएगा सब, 42 से ऊपर 1.5 लाख ला दिया। अब 1.5 लाख में से छत्तीस हज़ार का एडमिशन ना होगा, सीट कितना है छत्तीस हज़ार है, तो जो आपका 42 नंबर था, अब उसमें जो अधिक नंबर वाले मिलेंगे, मान लीजिए कोई 80 नंबर वाला मिलता है तो उसका होगा, 79 होए उसका होगा, मान लीजिए 60 नंबर आते आते सीट फुल हो गया, छत्तीस हज़ार सीट फुल हो गया, तो जाहिर सी बात है आपका 60 नंबर 59 नंबर भी है तो आपका एडमिशन नहीं होगा। तो पासिंग से मतलब नहीं है आपका, ये मत सोचिए कि नंबर कम है Passing marks तो हम Passing marks लेके अपना एडमिशन करा लेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। जब आप एडमिशन के लिए जाते हैं कुछ कॉलेज में तो उसका कटऑफ आपका 80 भी चला जाता है, 85 भी चला जाता है, वो तो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है, 60 भी चला जाता है, 65 भी चला जाता है। कई कई ऐसे कॉलेज होते हैं जहाँ पे आपका एडमिशन 42 पे भी होता हो जाता है, कहीं कहीं ऐसे कॉलेज होते हैं जहाँ पे आपका 72 पे भी नहीं होता है। बहुत सारी लॉजिकल चीज़ें हैं जो हम आपको बताएंगे। देखिए हम अपने एक्सपीरियंस के आधार पे बोल रहे हैं, 2020 से जब ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी एग्जाम को कंडक्ट करा रही है तब से 2020 से हम लोग इसको फॉलो कर रहे हैं। 2020, 21, 22, 23, 24, यह पाँचवा साल है। हमारा भी एक्सपीरियंस पिछले एल एन यू के साथ पाँचवा साल रहा है जब से एग्ज़ाम कंडक्ट हो रही है, तो इसलिए हम लोग इसके हर एक चीज़ हर एक पहलू से वाकिफ़ है, ध्यान रखिएगा। इसलिए हम आपको सिर्फ सजेस्ट करेंगे, हम आपको आगे की रास्ता बताएंगे कि क्या रास्ता है, आपको चलना वैसे है। अगर वैसे रास्ते पे आप चलेंगे तो जाहिर सी बात है कि फिर आपको दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो बहुत सारी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ेगा आगे। आप ध्यान रखिएगा, मेरी बातों आप मेरी बातों को नोट करके रख लीजिएगा। अगर आप फॉलो करते हैं हर एक बात जो हम आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से बताएंगे, उसके आगे हर एक अपडेट को लेके बताएंगे, फॉर्म भरने से लेके फॉर्म में गलतियां से लेके सुधार से लेके एग्जाम से लेके काउंसलिंग से लेके बहुत सारी चीज़ें, जब तक एडमिशन आपकी नहीं हो जाती है, इतनी सारी गलतियां यहाँ पे भरी पड़ी है कि एक बार गलतियाँ करते हैं तो फिर काफ़ी परेशान हो जाएंगे। तो इसलिए हर एक चीज़ का सोल्यूशन हम आपको बताएंगे, लेकिन ध्यान रखना है कि इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाइए। सिलेबस नहीं दिया गया है तो फिर कैसे आप पढ़ेंगे, हम तो पढ़ाएंगे, ठीक है, हमें तो अनुभव है, हम उसी के आधार पर आपको क्लासेस देंगे, लेकिन फिर भी एक सिलेबस होना भी चाहिए ना। जी के जी एस का कोई सिलेबस नहीं है, क्या पढ़ाया जाए, कैसे? हम तो प्रॉपर वे में पढ़ा रहे हैं चार सालों से या पाँचवा साल है, तो हम तो समझ रहे हैं कि यहाँ पे सिलेबस को लेकर क्या क्या है, लेकिन यहाँ पे इसको डालना चाहिए था इसमें। अब बात करते हैं तैयारी के ऊपर। पच्चीस जून को आपका एग्जाम है, आज एक मई है, तो आपके पास पचपन दिनों का समय है। कितना? पचपन दिनों का समय है, और पचपन दिन का समय बहुत ज़्यादा समय आपके पास नहीं है, ये भी बात आप ध्यान रखिएगा। दो चार पाँच दिन ऐसा होगा जो आप किसी न किसी काम में आप निपटा देंगे। बचा पचास दिन, पचास दिन के अंदर आपको तैयारी करना है, ठीक है। और हम क्लासेस शुरुआत कर चुके हैं, एक नई बैच आप मानिए हम अप्रैल में ही शुरू किए थे, और एक और नई बैच जो है उसको मर्ज कर रहे हैं हम आज से, यानी एक मई से शुरू कर रहे हैं, और एक मई से शुरू हो रहा है, और यह होगा शाम आठ बजे, शाम आठ बजे होगा। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं कर लीजिए। और कहाँ पे होगा तो आपको क्या करना है, Playstore पे जाना है, वहाँ से हमारा एप्लीकेशन है Tech Study, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यही सर्च कीजिएगा जो हम लिखे हैं, आपको bihar bed entrance exam 2024 का कोर्स आएगा। कोर्स की प्राइस आपको नौ सौ निन्यानवे होगी, लेकिन वहीं पे देखिएगा आपको फर्स्ट टाइम ऑफर्स मिलेगा। आप फर्स्ट टाइम यानी कि पहले पचास स्टूडेंट के लिए नोटिफिकेशन आने के बाद पहले पचास स्टूडेंट के लिए यह मात्र टू फोर्टी नाइन मैंने कर दिया है। अगर आप लेना चाहते हैं तो टू फोर्टी नाइन में आपको यह बैचेज मिल जाएगी। इसमें मिलेगा क्या, Live क्लासेस प्रतिदिन मिलेगा आपको, Recorded Video मिलेगा आपको अगर क्लासेस मिस हो जाती है आपकी तो। फिर उसके बाद टेस्ट मिलेगा, क्विज मिलेगा, रिवीजन मिलेगा, Mock Test मिलेगा, मतलब ए टू जेड आपको सारी चीज़ें मिलेगी एग्जाम तक। ऐसे कोर्सेज की प्राइस आपकी नौ सौ निन्यानवे थी मैंने कहा था, लेकिन आपको स्पेशल ऑफर देना है कि फर्स्ट टाइम आप एप्लीकेशन पे आ रहे हैं इसलिए। और एप्लीकेशन पे क्लासेस बहुत अच्छे तरीके से चलती है, आप यकीन मानिए एक बार ज्वाइन करके देखिए, बहुत मज़ा आएगा आपको, ठीक है। अगर कोई दिक्कत आपको होती है तो यहाँ पे नंबर हम दे रखे हैं, या व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप व्हाट्सअप मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको एप्लीकेशन चलाने में कोई दिक्कत आती है, कोई अलग टर्म कंडीशन वहाँ पे समझ में नहीं आता है, तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके हमसे जानकारी ले सकते हैं। या पेमेंट करने में कोई दिक्कत हो रही है तो आप वहाँ से कर सकते हैं। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो खुद से पेमेंट नहीं कर पाते, उनके पास सुविधाएं नहीं होती है, तो आप कहीं से भी, यह नंबर जो दिया हुआ है आपको कहीं से भी टू फोर्टी नाइन का आपको पेमेंट करना है। देखिए जब ऑनलाइन पेमेंट करने जाते हैं तो कुछ टैक्सेस वगैरह भी देने होते हैं, तो ऑनलाइन जब पेमेंट आप करेंगे तो तो आपको, तो आपको दो सौ पचपन के आसपास रुपया देना पड़ेगा, दो सौ पचपन, पाँच छः रुपये जो पेमेंट गेटवे चार्जेस होता है वो लगता है टैक्स के रूप में। तो टू फोर्टी नाइन तो आपकी कोर्सेज की प्राइस हमने रखा है, लेकिन पाँच छः रुपये जो गवर्नमेंट की जो टैक्स है वो आपको लगेगा, तो दो सौ पचपन रुपये के आसपास आपका कटेगा, ध्यान रखिएगा। अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं खुद से तो इस नंबर पर भी पेमेंट करके स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर भेजेंगे और आप अपना नाम और मोबाइल नंबर बताएंगे तो उसी मोबाइल नंबर को आपका ऐड कर दिया जाएगा और उसी आप अपना एप्लीकेशन चला सकते हैं। डेली जो Live क्लासेस होती है उस सबको भी आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। Passing marks समझ गए होंगे, सिलेबस समझ गए होंगे कि सिलेबस क्या है, एक सौ बीस नंबर का है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तैयारी कैसे करें, ये सभी आप समझ गए हैं। क्योंकि समय कम है, पचास दिन का टारगेट हम मान रहे हैं, ठीक है, पचास दिन का, इसमें आपको सिलेबस को भी पूरा कवर करना है। हालांकि सिलेबस उसने नहीं दिया है एल एन ने, लेकिन हमारे पास है, हमारे पास एक्सपीरियंस है वो चीज़ें, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, सब कुछ डाटा हमारे पास है, तो हम उसके आधार पर तैयारी कराएंगे। लेकिन आपसे एक बार हम भी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप एक बार मांग कीजिए, आप लोग सिलेबस का एक बार मांग तो कीजिए कम से कम, ताकि एल को पहले से लगे कि चलिए हम गलतियाँ कर रहे हैं तो छात्रों ने उसका विरोध भी किया है, ताकि आगे कोई गलतियाँ नहीं करे। बहुत सारी गलतियाँ होगी आगे, एल बहुत सारी गलतियाँ करेगा, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। इसलिए आपको क्या करना है, पहले से ही मांग करना है। यहाँ पे नंबर भी दिया हुआ है, ट्राई तो कर सकते हैं ना, ईमेल दिया हुआ है, बिना सिलेबस का क्या पढ़ें, आप सवाल भी तो कर सकते हैं ना, भेज भी तो सकते हैं। जब अधिक संख्या में अगर मेल मेल जाता है या कॉल जाता है तो वे भी सोचने पे मजबूर होंगे, अपने सिलेबस को जारी करने पे मजबूर होंगे। जब बिहार बीएड जो बिहार जो है बोर्ड जब डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम लेता है, उसका सिलेबस जारी करता है, तो फिर एल एन काहे नहीं सिलेबस जारी करेगा? बिना सिलेबस का कोई पढ़ाई होता है? नहीं होता है ना। ये सब आप सभी जानते हैं, आप सभी समझदार हैं। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और आगे अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। या टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो बस आपको सर्च करना है Tech Study B.Ed एक साथ सर्च करना है, हमारा टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सअप चैनल भी मिलेगा, उसका भी लिंक मिलेगा, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए और आगे की अपडेट भी आपको मिलती रहेगी। और मिलते हैं क्लास में आज शाम आठ बजे एप्लीकेशन पे। धन्यवाद।